नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CAREER MITRA के यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो से स्टार्ट करेंगे भारतीय राजव्यवस्था का एक क्वेश्चन आंसर का सीरीज़, यानी कि Indian Polity का क्वेश्चन आंसर का सीरीज़। इसमें हम हर दिन 10 क्वेश्चंस कवर करेंगे, हर एक क्वेश्चन का पूरा एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पर दिया जाएगा। इसके साथ ही आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि भारतीय राजव्यवस्था के साथ साथ भूगोल का और इतिहास का भी ऐसा ही एक प्रश्न और उत्तर का सीरीज स्टार्ट किया हुआ है। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको उसके लिंक मिलेंगे। साथ ही आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करिए और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और लाइक के बटन पर प्रेस करिए। सो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्राप्त हुई? भारतीय परिषद अधिनियम 1861, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे, भारतीय परिषद अधिनियम 1909 या फिर भारतीय परिषद अधिनियम 1935। तो इसका सही आंसर क्या है? भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे। इसमें भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्राप्त हुई। लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ याद रखनी चाहिए, बहस करने की शक्ति तो प्राप्त हुई लेकिन वोट डालने का राइट अभी भी नहीं था, मतलब मतदान करने का अधिकार नहीं दिया गया था। एक चीज़ और दी गई थी कि आप बहस कर सकते हैं, आप क्वेश्चन भी कर सकते हैं, मतलब जो कार्यपालिका थी, जो एग्जीक्यूटिव थी, उससे आप क्वेश्चन कर सकते हैं, ये भी इसके अंदर अनुमति दी गई थी, लेकिन आप वोट नहीं कर सकते। तो वोट ना करने वाली बात आप याद रखिएगा कि वोट डालने का अधिकार इसमें नहीं दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, 1935 के अधिनियम द्वारा स्थापित संघ में अवशेष शक्तियां किसको दी गई थी? संघीय विधानपालिका को, प्रांतीय विधानसभाओं को, गवर्नर को या फिर प्रांतीय गवर्नरों को। तो सही आंसर क्या है इसका? गवर्नर को। जो अवशेष शक्तियां थी वो इसको प्रोवाइड की गई थी। जब हम बात करते हैं 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट की, तो इस एक्ट में सेंटर और स्टेट्स के बीच में पावर्स का डिस्ट्रीब्यूशन करा गया था। राज्यों में द्वैध शासन या फिर डुअल डियार्की को अब एंड कर दिया गया था और अब ये सिर्फ केंद्र में लागू की गई थी। डुअल डियार्की का मतलब क्या है हमारा? डियार्की का मतलब क्या है कि ये एक संवैधानिक व्यवस्था थी, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम था। और डुअल डियार्की को प्रांतों में लागू करा गया था 1919 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था उसके थ्रू। और यहाँ पर ऐसा बोला गया था अंग्रेज़ों के द्वारा कि वो ये चाहते हैं कि भारतीयों को नेतृत्व करने का, नेतृत्व करना आ जाए, मतलब कि एक तरीके से ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रहे हैं हम ताकि ये आगे जाके लीड कर पाएँ, मतलब ये शासन चला पाएँ। इसके लिए इस चीज़ को लागू करा गया था। अब इस सिस्टम में था क्या कि प्रांतों को शिक्षा, सार्वजनिक स्वास्थ्य, सार्वजनिक निर्माण, इस तरीके के जो डिपार्टमेंट थे वो प्रांतीय विधानसभाओं को दे दिए गए थे। लेकिन जो राजस्व था, कानून था, न्याय था, पुलिस, ये सारे डिपार्टमेंट जो थे गवर्नर की एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल होती थी उसको प्रोवाइड की गई थी। ये इन सब के ऊपर जो नियम कायदे कानून बनाने का जिम्मा था ये गवर्नर की जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी उसका था।
अब यहाँ पर जो ये सदस्य होते थे एग्जीक्यूटिव काउंसिल के, इनको नॉमिनेट गवर्नर करता था और ये एग्जीक्यूटिव काउंसिल जो उत्तरदायी होती थी ये सिर्फ गवर्नर के लिए होती थी, विधानसभा के लिए नहीं होती थी। सो, सो ये कुछ मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे 1935 के एक्ट के, साथ ही डुअल डायआर्की आपको अब समझ में आ गई होगी। सो, अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, जो है कि भारतीय संविधान की प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन था? Doctor Bhimrao Ambedkar, doctor Rajendra Prasad, doctor Sachchidanand Sinha या फिर सी राजगोपालाचारी। तो सही आंसर क्या है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। जब हम बात करते हैं प्रारूप समिति की, तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे और इनके साथ में छह लोग और थे, छह सदस्य और थे, जिसमें N Gopal Swami Ayyangar, Alladi Krishnaswami Iyer, K M Munshi, Mohammad Saadulla, साथ ही बी एल मित्रा थे। लेकिन बी एल मित्रा बाद में रिप्लेस हो गए थे माधव राव से। तो यहाँ पर ये चीज़ को याद रखिएगा कि बी एल मित्रा का रिप्लेसमेंट हुआ था माधव राव से। और एक जो आखिरी सदस्य थे वो थे हमारे डी पी खेतान। अब इनकी 1948 में डेथ हो गई थी, तो इनका रिप्लेसमेंट किससे हुआ था? टी टी कृष्णमाचारी से। तो इन पॉइंट्स को याद रखिएगा कि दो लोगों का रिप्लेसमेंट हुआ है, जिसमें डी पी खेतान की डेथ के बाद में टी टी कृष्णमाचारी आए थे और बी एल मित्रा का स्थान लिया था माधव राव ने। ठीक है, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में मूल अधिकारों का विचार कहाँ से लिया गया है? ब्रिटेन के संविधान से, आयरलैंड के संविधान से, अमेरिका के संविधान से या फिर कनाडा के संविधान से? तो सही आंसर क्या है? अमेरिका के संविधान से। यहाँ से लिया गया है फंडामेंटल राइट्स का जो विचार था, जो आइडिया था। जब हम बात करते हैं फंडामेंटल राइट्स की, तो 1928 में एक नेहरू रिपोर्ट आई थी, जिसमें उस टाइम पर पहली बार बात हुई थी फंडामेंटल राइट्स की। उस समय 19 अधिकारों की बात हुई थी, मौलिक अधिकारों की। आज की डेट में अगर हम बात करें संविधान में, तो आर्टिकल 12 से लेकर आर्टिकल 35 तक, यानी कि अनुच्छेद 12 से 35 तक जो अधिकार हैं वो हमारे मूल अधिकारों की बात करते हैं। ये भाग तीन में दिया हुआ है। टोटल हमारे छः संवैधानिक मूल अधिकार हैं, जिसमें राइट टू इक्वालिटी यानी कि समता का अधिकार जो आर्टिकल 14 से 18 है, राइट टू फ्रीडम यानी कि स्वतंत्रता का अधिकार आर्टिकल 19 से लेकर 22 तक, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन यानी कि शोषण के विरुद्ध अधिकार ये 23 और 24 में दिए हुए हैं। वहीं right to freedom of religion, धर्म के लिए जो स्वतंत्रता है उसका अधिकार जो है आर्टिकल 25 से 28 है। कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स की बात करें अगर हम, तो ये हमारे हैं 29 और 30। और राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज यानी कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार ये आर्टिकल 32 के अंतर्गत आता है। सो ये सारे हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं। आइए अगले क्वेश्चन पे चल, चलते हैं।
अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है? बहुत बार ये एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। लोकसभा अध्यक्ष को, उपराष्ट्रपति को, मुख्य न्यायाधीश को या फिर प्रधानमंत्री को। तो इसका सही आंसर क्या है हमारा? उपराष्ट्रपति को। जो प्रेसिडेंट होता है वो अपना त्यागपत्र किसे देता है? उपराष्ट्रपति को। अब ये जो पर्टिकुलर बात है ये किसके अंदर दी हुई है? ये अनुच्छेद छप्पन, फिफ्टी सिक्स का क्लॉज वन और ए पार्ट जो उसका है, का पार्ट है, उसके अंदर दिया हुआ है कि उपराष्ट्रपति को जब राष्ट्रपति त्यागपत्र सौंपेगा तो उपराष्ट्रपति सूचना इसकी तुरंत किसको देगा? लोकसभा अध्यक्ष को देगा। तो ये चीज़ याद रखिएगा कि राष्ट्रपति अपना जो त्यागपत्र है वो उपराष्ट्रपति को देता है और उपराष्ट्रपति इसकी इंफॉर्मेशन तुरंत जो है लोकसभा अध्यक्ष को देता है। वहीं हम बात करें प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट की एज की, क्योंकि अक्सर एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि कितनी एज होनी चाहिए, तो इनकी 35 होगी, ठीक है। किसी भी व्यक्ति को अगर उपराष्ट्रपति बनना है या फिर राष्ट्रपति उसको बनाया जाता है या फिर उसको गवर्नर बनाया जाता है, तो इन तीनों के लिए एज कितनी है? 35। इस चीज़ को याद रखिएगा। लोकसभा अध्यक्ष की जब हम बात करते हैं तो लोकसभा अध्यक्ष जैसा आपको पता होगा कि जितने भी लोकसभा सदस्य होते हैं उसी में से चुना जाता है एक लोकसभा अध्यक्ष, ठीक है। तो जो एमपीज़ का एज होगा इलेक्शन का, उतना ही एज किसका होगा जो हमारा लोकसभा अध्यक्ष है, तो वो कितना है? 25 साल, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये पता चला कि राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और गवर्नर की जो एज होगी वो 35 है और जो हमारे लोकसभा अध्यक्ष हैं उनकी एज कितनी होनी चाहिए? 25। इससे नीचे का व्यक्ति कभी भी लोकसभा अध्यक्ष या फिर जो सांसद है वो नहीं बन सकता। अब बात करें अगर हम प्रेसिडेंट के इलेक्शन की, तो इलेक्शन से रिलेटेड जो आर्टिकल है वो आर्टिकल 54 है और प्रेसिडेंट के बारे में दिया हुआ है आर्टिकल बावन में, ठीक है। जो इलेक्शन के बारे में अगर पूछा जाएगा तो वो 54 है और प्रेसिडेंट के बारे में जो बताया गया है वो किसमें है? आर्टिकल 52 में है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि जो व्यक्ति संसद का सदस्य नहीं है केंद्रीय मंत्री रह सकता है कितने महीने तक? छः महीने तक, तीन महीने तक, एक साल तक या फिर 18 महीने तक? तो सही आंसर क्या है इसका? छः माह तक। और ये बात किसमें दी हुई है? अनुच्छेद पिछहत्तर, सेवेंटी फाइव का जो क्लॉज फाइव है उसके अंदर ये चीज़ गिवन है कि अगर प्रधानमंत्री जिस भी व्यक्ति को चाहे उसको अपना मंत्री बना सकता है, मतलब केंद्रीय मंत्री बना सकता है, चाहे वो लोकसभा का सदस्य हो या फिर ना हो, उस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। बट एक बार जब उसको मंत्री की शपथ दिलाई जाती है मंत्री पद की, तो उसके बाद विद इन सिक्स मंथ उसको या तो राज्यसभा या लोकसभा उसका मेंबर बनना पड़ता है, मतलब इलेक्शन के प्रोसेस से गुजरना पड़ता है और आपको मंत्री, मंत्री रहते हुए आपको वहाँ पर उसका सदस्य बनना पड़ता है। अगर ऐसा नहीं होता है, मतलब वो संसद का सदस्य नहीं बन पाता है इन छः माह के बीच में, तो उसको हटना होगा अपनी पोस्ट से।
अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं कितने साल के लिए? पाँच साल के लिए, चार साल के लिए, छः साल के लिए या फिर सात साल के लिए? तो सही आंसर क्या है? छः साल के लिए। छः साल के लिए राज्यसभा का सदस्य चुना जाता है। जब हम बात करते हैं राज्यसभा की तो ये चीज़ हमें पता होनी चाहिए कि राज्यसभा कभी भी भंग नहीं होती, मतलब ये एक स्थायी सदन है। यहाँ पर हर दो साल बाद जो है यहाँ पर एक तिहाई सदस्य जो है वो रिटायर हो जाते हैं, वन थर्ड सदस्य रिटायर हो जाते हैं हर दो साल के बाद। पहली बार राज्यसभा का गठन कब हुआ था, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, वो 1952 में हुआ था। आज की डेट में अगर हम बात करें तो टोटल 250 मेंबर हैं। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि राष्ट्रपति कितने लोगों को नामित कर सकता है, ठीक है, तो वो 12 लोगों को नामित कर सकता है जो कि विभिन्न क्षेत्रों में, जैसे कि विज्ञान हो गया आपका, साइंस या फिर साहित्य, लिटरेचर या फिर आर्ट, कला आदि जो क्षेत्र हैं, यहाँ पर अगर कुछ उत्कृष्ट काम करा होता है तो राष्ट्रपति जो है उनको नामित कर सकता है। अगला क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? मुख्य न्यायाधीश या फिर राष्ट्रपति की पूर्व स्वीकृति से भारत का मुख्य न्यायाधीश या फिर भारत के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श पर राष्ट्रपति या फिर राष्ट्रपति। तो सही आंसर क्या है इसका? राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो है सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति करता है। अगला क्वेश्चन है, विधानसभा के सदस्य के लिए न्यूनतम आयु क्या विहित की गई है? 18 साल, 25 साल, 21 साल या फिर 30 साल। तो सही आंसर क्या है इसका? 25 साल, जो सेम है आपका लोकसभा के लिए, वहाँ भी 25 साल होती है और यहाँ भी 25 साल होती है। जब हम बात करेंगे विधान परिषद की तो विधान परिषद में कितना है? वो 30 साल है। विधान विधान परिषद का जो सदस्य है उसके लिए जो एलिजिबिलिटी की एज है वो कितनी है? 30 साल। और जब हम बात करेंगे विधानसभा की तो वहाँ कितनी है? 25 साल। सेम आपका लोकसभा और राज्यसभा में है, लोकसभा में 25 साल और राज्यसभा में 30 साल। तो इस पॉइंट को याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के अनुसार भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है? अनुच्छेद तीन सौ बावन, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, अनुच्छेद 332 या फिर अनुच्छेद 360। तो सही आंसर क्या है? आर्टिकल तीन सौ बावन। इसके थ्रू जो राष्ट्रपति है वो राष्ट्रीय आपातकाल यानी कि नेशनल इमरजेंसी की घोषणा कर सकता है। जब हम बात करें स्टेट इमरजेंसी की तो उसके लिए आर्टिकल कौन सा है हमारा? 356। और जो फाइनेंशियल इमरजेंसी यानी कि वित्तीय आपातकाल है वो 360 में उसके बारे में दिया हुआ है। सो दोस्तों, ये था हमारा आज का पॉलिटी का सेशन, जिसके अंदर हमने 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर करे। उससे उसके साथ में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन भी आपके पास पहुंची है। I hope आप लोगों को वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर ऐसा है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल के आइकन पर ज़रूर प्रेस करिए ताकि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। सो, दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then thank you so much, have a nice day, bye bye.